दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़ा जंगल Amazon के बारे में तो सुना ही होगा। अगर हम पृथ्वी की बात करें तो Amazon जंगल पृथ्वी का हार्ट है। अगर देखा जाए तो पृथ्वी को 20% oxygen Amazon जंगल से ही मिलता है। चलिए जानते हैं Amazon जंगल के बारे में 10 amazing facts. क्या आपको पता है Amazon जंगल में लगभग सत्रह हजार से भी ज्यादा पेड़ों की प्रजाति पाई जाती है। यहाँ पर तीस हजार से भी ज्यादा कीड़े मकोड़ों की प्रजाति पाई जाती है। Amazon की नदियों में केवल दस हजार से मछलियों की प्रजाति पाई जाती है। और आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि इस जंगल में पंद्रह हजार से भी ज्यादा केवल मकड़ी की प्रजातियां पाए जाते हैं। अब हम जानने वाले हैं Amazon के जंगल में पाए जाने वाले कुछ खतरनाक जीव जंतुओं के बारे में। नंबर एक, बुलेट आंट। बुलेट आंट एक ऐसी चिंटी है जो बहुत ही छोटी होती है, लेकिन आपने चिटियां तो बहुत देखी होंगी मगर बुलेट आंट जैसे चिटी कभी नहीं देखी होगी। ये देखने में बहुत ही छोटी है लेकिन इसका डंक बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है। इसका काटना गोली लाने के समान होता है, इसलिए शायद इसे बुलेट आंट कहा जाता है। इसके काटने से असहन दर्द होता है। इसके काटने से व्यक्ति को बहुत तेज बुखार तक हो जाता है, इसीलिए इसे बुलेट आंट कहते हैं। यह Amazon जंगल में बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। नंबर दो, क्या आपको पता है Amazon के जंगल में दो सौ प्रकार के मेढक पाए जाते हैं। ये सुनहरे रंग के मेढक देखने में तो बड़े ही सुंदर लगते हैं, लेकिन इस एक मेढक में लगभग दस लोगों को मरने लायक जहर होता है। ये कई कॉलरों में पाया जाता है और यह बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा दिखाई देता है। जब भी कोई टूरिस्ट यहाँ घूमने जाता है तो वह इस मेढक को देखकर बहुत ही दूर चले जाते हैं। नंबर तीन, एनाकोंडा सांप। वैसे तो मूवीज और वीडियो में एनाकोंडा सांप बहुत ज्यादा बड़ा दिखाया जाता है, लेकिन असल जिंदगी में हमें एनाकोंडा सांप इतना बड़ा नहीं होता। Amazon जंगल में मिला एनाकोंडा सांप, इसका पूरा साइज तीस से चालीस फीट तक का होता है, जिसमें जहर तो नहीं होता, लेकिन ये किसी भी छोटे बड़े जीव को एक ही बार में निगल सकता है और अगर यह किसी बड़े जीव को निगल ले तो यह महीनों तक बिना कुछ खाए रह सकता है। नंबर चार, क्या आपको पता है Amazon के जंगल में एक ऐसी नदी है जिसका पानी एक सौ दस डिग्री से डिग्रेड होता है, जिसमें कहीं-कहीं पानी खोलता हुआ भी नजर आता है। इसका पानी बहुत ही ज्यादा गर्म होता है। यहाँ के जनजातीय लोग, अगर कोई जनजातीय व्यक्ति मर जाता है तो ये जनजातीय लोग उस व्यक्ति की लाश को खोलते हुए पानी में फेंक देते हैं। कुछ जनजातीय लोगों का मानना है कि यह नदी स्वर्ग का दरवाजा है। नंबर पाँच, Amazon के जंगल का सबसे खूंखार जानवर खूनी जगुआर को माना जाता है। यह एक प्रकार का तेंदुआ के प्रजाति का जानवर है जो बहुत ही फुर्तीला होता है, इंसानों से बहुत दूर रहता है और यह जानवरों का ज्यादा शिकार करता है। नंबर छह, क्या आपको पता है Amazon जंगल में एक ईगल पाया जाता है। ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता, इसका साइज बहुत ही ज्यादा बड़ा होता है और इसके केवल पंख की लंबाई तीन फीट तक की होती है और इसका वजन पाँच से छह किलो तक होता है। यह अपने वजन से पाँच गुना ज्यादा वजन अपने पंजों से पकड़कर उड़ सकता है, जिस कारण इसका फेवरेट शिकार बंदर माना जाता है और यह बड़े जानवरों के बच्चों को शिकार बनाता है। लेकिन ये प्रजाति अब धीरे-धीरे विलुप्त होती जा रही है। दोस्तों, तो कैसी लगी आपको हमारे Amazon जंगल का सफर? दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही और अगर आपको अगली वीडियो देखनी है तो कॉमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिख देना।